नमस्कार दोस्तों, HEALTH COACH AJAY channel में आपका स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी मेडिसिन के बारे में जो कि दांत दर्द के इलाज के लिए यूज की जाती हैं। इससे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमने जो पहले video बनाया था उसमें हमने बात की थी कॉमनली यूज की जाने वाली मेडिसिन के बारे में, जो कि घर पर फर्स्ट एड बॉक्स में होनी चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं। अगर आपके दांतों में पहले कभी कैविटी हुई है या हो रहे हो तो आपको पता होगा कि इसमें होने वाला दर्द कितना भयानक और खतरनाक होता है। अगर आपके दांतों में दर्द होता है तो आप बाहर से तो नॉर्मल दिखेंगे, लेकिन अंदर से आप कितना दर्द सहन कर रहे हैं इस बात का अंदाजा वही लगा सकता है जिसको ये दर्द हो रहा है या पहले हुआ है या पहले कभी इस ऐसी कंडीशन हुई है जिसमें भयानक दर्द हुआ है। इसके लिए मैं इस video में बताने वाला हूँ कुछ ऐसी मेडिसिन के बारे में जो आपको दांत दर्द से तुरंत राहत दिला सकती हैं। तो आप दांत दर्द होने पर घरेलू इलाज करने के बजाय डायरेक्ट treatment पर ध्यान दीजिए। मान लो अगर आप कहीं बाहर घूमने गए हो और अचानक से दर्द होने लगे तो आप ऐसी कंडीशन में किसी डेंटल या डॉक्टर से नहीं मिल सकते। तो ऐसी कंडीशन में आप डॉक्टर से संपर्क करके किसी भी medical स्टोर पे इस टेबलेट को ले सकते हैं और यह आपको 10 मिनट में दर्द से राहत दिला सकती है। तो चलिए बात करते हैं कि कौन सी मेडिसिन है। अचानक से होने वाले दांत दर्द से तुरंत राहत पाने के लिए आप जो मेडिसिन ले सकते हैं वह है जीरोडोल पी टैबलेट और दूसरे Ketorol D T tablet. Zerodol P short term pain treatment के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इस टेबलेट का असर कुछ घंटों तक ही रहता है और इस टेबलेट को आप दिन में दो बार ही ले सकते हैं। केट्रोल डी टी जो टेबलेट है यह थोड़ा सीवियर pain, मॉडरेट pain के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप इसको दिन में केवल एक ही बार इस्तेमाल कर सकते हैं और इस टेबलेट को आप बहुत ही एयर कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है। यूजुअली आपको नहीं लेना चाहिए इस टेबलेट को। अगर तुरंत राहत पानी है, बहुत ज़्यादा सीवियर pain हो तभी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस टेबलेट को लेने से पहले इसको वाटर में डिजोल्व किया जाता है, फिर इसको लिया जाता है और खाना खाने के बाद ही लिया जाता है इसको, और अधिकतर इसको रात में ही ले। और इस टेबलेट को लेने से पहले अपने डॉक्टर से संपर्क कर ले ताकि कोई सी भी ऐसी कंडीशन का सामना न करना पड़े जो खतरनाक साबित हो। जीरोडोल पी को आप यूजुअली यूज कर सकते हैं और केट्रोल डी को बहुत केयर, बहुत एयर कंडीशन में ही यूज करनी है और आप इसको रेगुलर यूज़ नहीं कर सकते हैं। हमने जो जानकारी दी है टेबलेट के बारे में वह इमरजेंसी में ही यूज़ करने के लिए है और आप इसका इस्तेमाल रेगुलर यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने डॉक्टर से या डेंटल से इसके बारे में सलाह ले लें। बिना डॉक्टर या डेंटल की सलाह से न ले। और हाँ, अगर प्रेग्नेंट महिला को दांतों में दर्द हो रहा है तो ऐसी कंडीशन में आप डॉक्टर से संपर्क कर ले और डॉक्टर के निर्देशों के अनुसार ही इस टेबलेट का उपयोग करें, क्योंकि प्रेग्नेंट वुमन के लिए यह हानिकारक प्रभाव साबित कर सकता है, इसलिए उनको ध्यान रखना होगा कि डॉक्टर या डेंटल से जानकारी ले ले। और इस video से पहले वाले video में हमने कुछ इमरजेंसी मेडिसिन के बारे में बात की थी जो कि फर्स्ट एड बॉक्स में होनी चाहिए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल आइकन को ऑन नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि आने वाले video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और ये video अच्छा लगा है तो लाइक करें और कमेंट करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट video में।